और चलिए सबसे पहले बात कर लेते हैं उत्तराखंड कांग्रेस की, जिसकी टेंशन उन्हीं के विधायक अब बढ़ाने लगे हैं। दरअसल धारचूला विधायक हरीश धामी के बाद लोहाघाट से कांग्रेस विधायक खुशाल सिंह अधिकारी ने प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी और मुख्यमंत्री पुष्कर सिंह धामी की तारीफ की है। कांग्रेस विधायक ने अल्मोड़ा और पिथौरागढ़ दौरे को लेकर धन्यवाद दिया। खुशाल सिंह ने कहा कि पीएम मोदी ने अपने संबोधन में लोहाघाट के मायावती आश्रम, देवीधुरा से लेकर मां बाराही तक का जिक्र किया, जो बताता है कि पीएम के दिल में ये पवित्र स्थल बसते हैं। उन्होंने उम्मीद जताई कि प्रधानमंत्री के संबोधन के बाद क्षेत्र के धार्मिक और पर्यटन के विकास को गति मिलेगी।
प्रधानमंत्री जी का बहुत बहुत दिल की गहराई से धन्यवाद करता हूं तथा साथ ही माननीय मुख्यमंत्री जी का आभार प्रकट करता हूं कि आप मेरी विधानसभा के समीप जनपद अल्मोड़ा व पिथौरागढ़ में पधारे और लोहाघाट आने का आपका कार्यक्रम किन्हीं कारणों से स्थगित हुआ, परंतु जो पिथौरागढ़ में आपके द्वारा जो संबोधन जनता को किया गया, उसमें जो यहाँ की लोहाघाट विधानसभा के तीर्थ स्थलों की झलक आपके द्वारा जो जैसे कि अद्वैत आश्रम मायावती पधारने का जो आपका कार्यक्रम था, उसमें आपने अपने संबोधन में मां बाराही का जिक्र, मां पूर्णागिरी का जिक्र, वो रीठा साहब के गुरुद्वारे का जिक्र जो आपने किया, उन पवित्र स्थलों की याद आपके दिल में थी, इसलिए मैं आपको बहुत बहुत दिल की गहराई से धन्यवाद देता हूं।
प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के पिथौरागढ़ दौरे के कसीदे पढ़ना कांग्रेस विधायक हरीश धामी को भारी पड़ सकता है। मामला दिल्ली दरबार तक पहुंच चुका है और जल्द एक्शन की उम्मीद है।
मैं माननीय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी का बहुत बहुत धन्यवाद करता हूं और साथ ही माननीय मुख्यमंत्री जी का धन्यवाद करता हूं कि आपने दूरस्थ क्षेत्र हमारा जो है आदि कैलाश और गुंजी जैसे क्षेत्र का भ्रमण किया, जिससे निश्चित तौर पर केवल धारचूला विधानसभा को ही नहीं पूरे उत्तराखंड को पर्यटन की दृष्टि से बहुत ज्यादा जो है इसका फायदा मिलेगा और जो वहां पर विकास कार्य रुके हैं वो विकास कार्य भी तत्काल प्रभाव से शुरू होंगे। उसके लिए मैं माननीय प्रधानमंत्री जी का बहुत बहुत आभार व्यक्त करता हूं और उनका बहुत बहुत धन्यवाद।
वैसे ही कांग्रेस विधायक के बीजेपी को लेकर सुर पहली बार नहीं बदले हैं। इससे पहले भी वो सीएम पुष्कर सिंह धामी के काम की तारीफ कर चुके हैं। ऐसे में लोकसभा चुनाव से ठीक पहले बीजेपी को लगता है कि कांग्रेस भी मान रही है कि सरकार अच्छा काम कर रही है और बीजेपी हमेशा ऐसे लोगों का स्वागत करती है जो पार्टी लाइन में फिट बैठते हैं।
हरीश धामी जी का बहुत उनका एक प्रकार से मैं कहूंगा धन्यवाद भी करूंगा कि उन्होंने दिल की बात को बोली। जब प्रधानमंत्री जी का दूरस्थ क्षेत्र में जाना हुआ तो उनको भी एहसास हुआ, वहां के जनमानस के माध्यम से उनको एहसास हुआ कि क्षेत्र के विकास में मोदी जी का बहुत बड़ा योगदान बनने वाला है। तो मैं तो कांग्रेस के सभी नेताओं से अपील भी करूंगा कि हर जगह नकारात्मक सोच राज्य के विकास के लिए सार्थक नहीं होती है।
कांग्रेस हरीश धामी के बयान को दुर्भाग्यपूर्ण मानती है और संगठन की तरफ से भी इस पर नाराजगी जाहिर की है। मामला दिल्ली भी भेज दिया गया है। कांग्रेस के प्रदेश उपाध्यक्ष कहते हैं, बीजेपी तो डकैती डालने में माहिर है, पहले भी वो यही काम कर चुकी है।
देखिए, बीजेपी ने तो पहले ही डकैती डाली, दो हज़ार सोलह में डकैती डाल दी, ग्यारह लोग बारह लोगों को ले गए थे वो। उनका काम है दूसरे घर में फूट डालना, हो तो षड्यंत्रकारी पार्टी है। लेकिन इसमें इसमें जो बयान आज धामी जी का आया है, निश्चित रूप से पार्टी उसको बहुत गंभीरता से ले रही है और उसमें आ, कोई न कोई कार्रवाई पार्टी हाईकमान की, चूंकि वो विधायक भी हैं, विधानमंडल दल को भी कहा गया है और ए आई सी सी के सदस्य भी हैं, तो उस संदर्भ में क्या पार्टी हाईकमान करता है, हम अपनी रिपोर्ट हाईकमान को सौंपेंगे।
वैसे चुनाव से पहले नेताओं के सुर बदलने आम बात है और इसका असर दल बदल की राजनीति के तौर पर भी दिखता है। अब कांग्रेस विधायक हरीश धामी का ये मामला किस करवट बैठता है, ये भी जल्द साफ हो जाएगा। देहरादून से सत्येंद्र बर्तवाल के साथ भारती सकलानी उनियाल की रिपोर्ट।
और अब बात करेंगे देहरादून के एम एल ए हॉस्टल की, जिसके गेस्ट हाउस को लेकर राज्य संपत्ति विभाग पर सवाल उठ रहे हैं। दरअसल कई विधायक ऐसे हैं जो दो दो गेस्ट हाउस पर कब्जा जमाए बैठे हैं और राज्य संपत्ति विभाग इनको खाली कराने की हिम्मत नहीं जुटा पा रहा है।
ये है राज्य संपत्ति विभाग का एम एल ए ट्रांजिट हॉस्टल, जहां विधायक रहते हैं और इस हॉस्टल में हर विधायक को एक एक फ्लैट आवंटित है और इसके अलावा कुछ फ्लैट को गेस्ट हाउस में बदला गया है, जिनमें दूर दराज से राजधानी में विधायकों को मिलने आने वाले लोगों को ठहराया जाता है। लेकिन इन गेस्ट हाउस पर हॉस्टल में रह रहे विधायक ही कब्जा जमाए बैठे हैं। कुछ विधायकों, मंत्रियों और दो पूर्व विधायकों ने यहां गेस्ट हाउस पर अपने ताले जड़े हुए हैं, जिसके चलते दूर दराज से आने वाले लोगों को यहां रुकने की सुविधा नहीं मिल पा रही है।
विधायक शैला रानी रावत, मंत्री सुबोध उनियाल के पास दो दो गेस्ट हाउस हैं। विधायक दुर्गेश लाल, विनोद चमोली और फकीर राम टमटा, प्रमोद नैनवाल, दिलीप रावत के साथ प्रीतम पवार, मंत्री गणेश जोशी के पास एक गेस्ट हाउस है। तो वहीं एक एक गेस्ट हाउस पर पूर्व विधायक विजय पवार और प्रेम सिंह राणा का ताला लटका हुआ है।
ये ठीक है कि जो हॉस्टल के कमरे हैं वो हॉस्टल के रूप में रहना चाहिए और मुझे पूरा विश्वास है कि राज्य संपत्ति विभाग इसको संज्ञान लेगा, क्योंकि अनेकों संख्या में जब दूर दराज क्षेत्र के भिन्न भिन्न विधायकों के क्षेत्र के लोग आते हैं, उनको आवास सुविधा मिलनी चाहिए। उसके लिए राज्य संपत्ति को चिंता भी करनी चाहिए। जो विधायक लंबे समय से टिके हैं उनके किराया तो पड़ेगा ही, लेकिन उनको भी ध्यान रखना चाहिए कि, कि गेस्ट हाउस की भी अपनी एक व्यवस्था है, वो व्यवस्था बनी रहनी चाहिए।
विपक्षी कांग्रेस का कहना है कि राज्य संपत्ति विभाग सत्ताधारी लोगों की कठपुतली बन गया है। सत्ताधारी दल के विधायक सरकारी कमरों पर कब्जा जमाए बैठे हैं और ऐसे में विपक्ष समेत अन्य विधायकों को मिलने वाले लोग कहां जाकर रुकेंगे।
बीजेपी के लोगों ने कब्जा किया हुआ है, सत्ताधारी दल के लोगों ने कब्जा किया हुआ है। या तो ऐसा होता कि आप सारे दलों के लोगों को एक एक हॉस्टल में कमरा अलाट कर देते तो राज्य में कांग्रेस के भी उन्नीस विधायक हैं भाई, उनके भी समर्थक आते होंगे, राज्य के अन्य दलों के लोगों को भी, और जो निर्दलीय लोग होंगे, सामान्य लोग होंगे, उनको भी ठहरने की आवश्यकता पड़ती होगी। तो केवल वही लोग ठहरेंगे जो बीजेपी से संबंधित होंगे, सत्ताधारी दल से संबंधित होंगे।
सरकार को इसका संज्ञान लेना चाहिए। दरअसल राज्य संपत्ति विभाग के ये गेस्ट हाउस बहुत कम दरों में दिए जाते हैं। यही कारण है कि विधायकों के पास सरकारी फ्लैट है। उन्होंने गेस्ट हाउस को भी अपने कब्जे में ले लिया है, जिसका वो महीने में पंद्रह सौ से तीन हजार रुपए किराया दे रहे हैं। राज्य संपत्ति विभाग इन्हें खाली कराने को छटपटा रहा है, लेकिन समस्या एक ही है कि बिल्ली के गले में घंटी बांधे तो बांधे कौन। News अठारह के लिए सुनील नौ प्रभात की रिपोर्ट।
दिसंबर में होने वाले इन्वेस्टर समिट के लिए मुख्यमंत्री अपना दूसरा दौरा यू ए ई में करने जा रहे हैं, जिसके लिए दुबई और अबू धाबी में रोड शो है। इस दौरान हेल्थ और एजुकेशन सिस्टम के प्लेयर्स सरकार के टारगेट पर हैं।
उत्तराखंड सरकार की पहली प्राथमिकता राज्य के युवाओं को रोजगार, अच्छी शिक्षा के साथ बेहतर स्वास्थ्य सुविधाएं मुहैया कराने पर है। इसके लिए दिसंबर में होने वाले इन्वेस्टर्स समिट को लेकर सरकार विदेशों के दौरे कर रही है। इसी कड़ी में मुख्यमंत्री पुष्कर सिंह धामी सोलह अक्टूबर को दुबई में ग्लोबल इन्वेस्टर्स समिट को लेकर रोड शो करेंगे। इसके बाद सत्रह अक्टूबर को अबू धाबी में मुख्यमंत्री का रोड शो है।
चाहे वो टूरिज्म का क्षेत्र हो या साइंस एंड टेक्नोलॉजी का क्षेत्र हो, हर क्षेत्र में लोग उत्तराखंड के लिए आ रहे हैं, आकर्षित हो रहे हैं। और हमारा भी प्रयास है कि सभी संस्थान जो अलग अलग क्षेत्रों में हैं, अलग अलग निवेश अलग अलग क्षेत्रों में करते हैं, उद्योग समूह चलाते हैं, वो सभी उत्तराखंड आए और हमारी सरकार ने पहले से भी उन्हीं सब लोगों की सुविधा के अनुसार नियमों में शिथिलता भी करी है, उदार उदार भी किया है, नियमों को बदला भी है और लगातार हम उनसे कम्युनिकेशन भी कर रहे हैं।
इस दौरे में सीएम के साथ ही शिक्षा एवं स्वास्थ्य मंत्री धन सिंह रावत भी होंगे। वहीं मंत्री धन सिंह रावत का कहना है कि टॉप हंड्रेड में जो विदेशी यूनिवर्सिटीज हैं वो प्रदेश में आ सके, इसके लिए सरकार कोशिश कर रही है। दुबई के हेल्थ और एजुकेशन सिस्टम को लेकर वहां के इन्वेस्टर्स के साथ मीटिंग की जाएगी।
और अब हम दुबई जा रहे हैं, वहाँ भी स्वास्थ्य और शिक्षा पे एक महत्वपूर्ण बैठक होने जा रही है वहाँ पे। और मुझे लगता है कि भारत सरकार ने भी एक बड़ा निर्णय लिया है कि विदेशी विश्वविद्यालय अपना कैंपस जो है भारत में खोल सकते हैं। तो अगर कोई उत्तराखंड में भी अगर कोई विश्वविद्यालय जो टॉप हंड्रेड में है पूरी दुनिया के, अगर वो यहाँ कैंपस खोलना चाहता है, कोई अच्छा हॉस्पिटल लाना चाहता है, कोई यहाँ की शिक्षा व्यवस्था में आना चाहता है, तो हम उनको शहर से कह रहे हैं कि वो आ सकते हैं।
यानी शिक्षा और स्वास्थ्य, जिन मुद्दों पर प्रदेश में सबसे ज्यादा पलायन होता है, उसे लेकर सरकार की कोशिश है कि निवेशकों को उत्तराखंड में निवेश के लिए आमंत्रित किया जाए, ताकि इन दोनों फील्ड में उत्तराखंड मजबूत स्थिति में आ सके। News अठारह के लिए देहरादून से भारती सकलानी उनियाल की report।
Corbett tiger reserve में टाइगर सफारी बनाने के नाम पर हुई गड़बड़ियों के मामले में तत्कालीन वन मंत्री और कांग्रेस नेता हरक सिंह रावत से सी बी आई किसी भी समय पूछताछ कर सकती है। और वहीं हरक सिंह रावत ने कहा है कि उन्हें सी बी आई का कोई डर नहीं है, न विजिलेंस को कुछ मिला था और न ही उनके खिलाफ सी बी आई को कुछ मिलेगा।
देखिए छह हजार पेड़ कोई मायने रखता है ना। मैं तो कह रहा हूं आज दुनिया की कोई एजेंसी साबित कर दे कि छह हजार पेड़ कटे, उस दिन आजीवन कारावास की सजा सुना दे मुझे, मुझे मैं हर सजा भुगतने लिए तैयार हूं। आप मजाक कर रहे? मैंने तो विजिलेंस से भी कहा, मैंने कहा कहावत है खोदा पहाड़ निकली चूहिया, मैंने कहा चूहिया भी निकल जाए तो, तो उस दिन कह देना तुम।
कई गांव ऐसे हैं जहां पर जनता आंदोलन करती है, सड़क नहीं बनती, पर देहरादून में नगर निगम और पी डब्ल्यू डी ने समझौता करके प्राइवेट जमीन पर ही सड़क बना दी और ये खुलासा किया है आर टी आई ने। और अगर ठीक से जांच नहीं होती तो कई ऑफिसर्स को फर्जीवाड़े में जेल जाते देर नहीं लगी।
देहरादून में ओल्ड मसूरी रोड से सटे दानियों का डांडा गांव में सड़क बन गई। प्राइवेट जमीन से गुजरने और एक प्राइवेट होटल को कनेक्ट करने वाली सड़क पर अब सवाल खड़े हो गए हैं, तो गांव वाले मुआवजे के लिए भटक रहे हैं। ऐसा क्यों हो रहा है और फर्जीवाड़ा कैसे हुआ, आप जरा इस कहानी को समझिए। आर टी आई और राज्य सूचना आयुक्त योगेश भट्ट के आदेश से खुलासा हुआ कि दानियों का डांडा में सड़क बनाने के लिए नगर निगम और पी डब्ल्यू डी ने एम ओ यू यानी समझौता किया, पर पता चला कि जिस रोड के लिए समझौता हुआ वहां नगर निगम की जमीन ही नहीं थी। आयोग में सुनवाई में उस वक्त नगर निगम के एग्जीक्यूटिव इंजीनियर अनूप भटनागर ने कोई एम ओ यू नहीं होने की बात कही, जबकि नगर निगम ने एम ओ you cancel होने की बात कही। तब सवाल खड़ा हुआ कि जब जमीन नगर निगम की थी ही नहीं तो एम ओ यू किया क्यों, और वो भी कि पी डब्ल्यू डी किसके आदेश पर सड़क बना रहा है, वो भी प्राइवेट जमीन पर। इसी गोलमाल, घालमेल और अलग अलग बातों से वो गांव वाले परेशान हैं जिनकी जमीन पर बिना पूछे सड़क बना दी गई।
अब हमारा ये कहना है कि अगर तो उनको रास्ते की ज़रूरत है तो वो हमें इतनी ज़मीन कहीं दे दें खरीद के, या हमें मतलब जो कंपनसेशन दे, इसका मतलब जो भी गवर्नमेंट का रूल सरकारी नियम है जो उसके हिसाब से दे।
नहीं, हमारे से नहीं पूछा गया। ये तो हम पक्की करने से रोका गया है ना। वैसे रास्ता तो ये चल ही रहा था जब से इन्होंने बंदोबस्त में रास्ता हमने भी नहीं रोका, पर हमने जब रोका हमने कहा पक्की नहीं होने जब तक हमारा।
सड़क पर सवाल उठ रहे हैं तो शासन, पी डब्ल्यू डी, नगर निगम पर भी सवाल खड़े हो रहे हैं। लोकल विधायक और मंत्री गणेश जोशी भी हैरान हैं कि आखिर नगर निगम और पी डब्ल्यू डी ने ऐसा किया कैसे। तो कांग्रेस ने मुख्यमंत्री से फर्जी रजिस्ट्री की तरह इस सड़क की एस I T जांच की मांग की है।
पी डब्ल्यू डी अगर किसी की प्राइवेट लैंड पर सड़क बनाती है, उसी अधिकृत करती है, तो उसके मानक के अनुरूप मुआवजा उसको मिलना चाहिए। बिना आपस में नगर निगम और उसमें बातचीत हुए भी सड़क बन गई। मुझे आज समाचार पत्रों के माध्यम से ज्ञान हुआ है और मैंने इसका संज्ञान लिया है और जो जायज मुआवजा है प्रभावितों को दिया जाएगा।
तो ये भूमि जब नगर निगम की नहीं है, राजस्व विभाग की नहीं है, पी डब्ल्यू डी की नहीं है, ग्रामीण कह रहे हमारी है, और उसमें सूचना के अधिकार में जो सूचनाएं प्राप्त हुई उसमें स्पष्ट रूप से आ गया कि वो भूमि नगर निगम की नहीं है, तो नगर निगम उसमें एम ओ यू कैसे कर सकता है? पी डब्ल्यू डी किसके आदेश से वहां पर सड़क बना रहा है? एक बड़े होटल को फायदा पहुंचाने के लिए राज्य के प्रभावशाली नेताओं के दबाव में ये फर्जी एम ओ यू बनाए और इस प्रकार के कई काम हो रहे हैं।
कई बार गांव की बेचारी जनता आंदोलन करते करते थक जाती है और अफसर मामलों को फाइलों में दबाकर फुटबॉल बना देते हैं। लेकिन राजधानी देहरादून में पी डब्ल्यू डी और नगर निगम ने ऐसा अनोखा कारनामा किया कि समझौता करके प्राइवेट जमीन पर ही सड़क बना दी, जो कि भविष्य में दूसरे अफसरों के लिए उदाहरण भी बन सकता है। देहरादून से News eighteen के लिए दीपांकर भट्ट की रिपोर्ट।
और चलिए नजर डालते हैं पहाड़ की दस बड़ी खबरों पर भी।
देहरादून में पुलिस ने वाहन चोर गिरोह का पर्दाफाश किया। गाड़ियां चोरी करने वाले तीन चोरों को गिरफ्तार किया, सात टू व्हीलर बरामद किए गए। रामनगर में एक युवक को संदिग्ध हालत में गोली लगने के बाद उसे अस्पताल में भर्ती कराया गया, लेकिन उसकी हालत नाजुक होने की वजह से उसे हायर सेंटर रेफर किया गया। हरिद्वार में खाद्य सुरक्षा विभाग की टीम ने नकली मावा बनाने वाली दो भट्टियां पकड़ी हैं। मौके से बरामद करीब एक क्विंटल मावा नष्ट किया गया। रविवार को रामनगर के छुई के पास दो अलग अलग हादसों में तीन बाइक सवार घायल हो गए, जिन्हें इलाज के लिए हायर सेंटर रेफर किया गया। अल्मोड़ा में दृष्टिबाधित लोगों के लिए सफेद छड़ी सुरक्षा दिवस मनाया गया। जागरूकता बढ़ाने को लेकर कार्यक्रम का आयोजन किया गया।
नवरात्र के पहले दिन नैनीताल की नैना देवी मंदिर में भी उमड़ा है आस्था का सैलाब। देश भर से आए भक्तों ने किए मां नैना देवी के दर्शन। हरिद्वार में माता के सभी मंदिरों पर भक्तों का लगा तांता। भक्तों ने मंदिर में माता के दर्शन किए। देहरादून के सभी मंदिरों में नवरात्र के पहले दिन मंदिरों में भक्तों का तांता लगा रहा। सभी ने मां शैलपुत्री की पूजा अर्चना की। ऋषिकेश में नवरात्रि के पहले दिन त्रिवेणी संगम पर बड़ी संख्या में देव डोलियों पहुंची हैं। लोगों ने डोलियों के साथ गंगा में लगाई डुबकी। कोटद्वार में महाराजा अग्रसेन का जन्मोत्सव बड़े धूमधाम के साथ मनाया गया। नजीबाबाद रोड में वैश्य समाज ने कार्यक्रम का आयोजन किया।
अगर आप किसी दर्द के लिए पेन किलर का उपयोग करते हैं तो सावधान हो जाइए।
दिल्ली, यूपी और उत्तराखंड के बड़े महानगरों में नकली पेन किलर बिक रही है। इससे दर्द तो दूर होगा, लेकिन इस नकली पेन किलर दवाइयों से दूरी दूसरी जो बीमारियां हैं वो जरूर आपको हो जाएंगी। क्या है ये पूरा मामला, इस रिपोर्ट में देखिए।
देहरादून पुलिस ने करीब चार करोड़ रुपए की नकली दवाओं के साथ दो आरोपियों सचिन और विकास को गिरफ्तार किया। दोनों आरोपियों ने चार साल पहले रुड़की के झबरेड़ा में फैक्ट्री खोली, जिसमें आरोपियों ने इंडोकैप और इंडोकैप एस आर नाम की नकली दवाइयां बनाई, जो कि पेन किलर का काम करती हैं। आरोपी दवाओं को तैयार कर दिल्ली, यू पी और उत्तराखंड के अलग अलग क्षेत्रों में बेचा करते थे।
नकली दवाओं का प्रोडक्शन और उसके डिस्ट्रीब्यूशन की सूचना के आधार पर रायपुर थाने में मुकदमा दर्ज हुआ था और इसके बाद हमारी स्पेशल टीमें इस पर काम कर रही थी। चूँकि मामला संवेदनशील था और नकली दवाओं से रिलेटेड था और लोगों के जीवन से रिलेटेड था, तत्काल टीमें बनी और इसमें हमने दो लोग को, विकास और सचिन को इसमें गिरफ्तार किया। और जो सचिन है इसमें इसकी लैंड रोवर गाड़ी थी जिसको अभी इसने एक करोड़ में खरीदा था, इसमें भी दवाइयाँ इसमें मिली नकली। जब पूछताछ हुई तो उससे बताया कि इसके द्वारा झबरेड़ा में एक फर्जी फैक्ट्री स्टैब्लिश की गई, जहां तीन नामी कंपनियों के नाम से लगातार ये चार सालों से इसमें प्रोडक्शन कर रहे हैं।
दरअसल पुलिस को जग सोनपाल फार्मास्यूटिकल्स के मैनेजर ने सूचना दी है कि देहरादून में उनकी कंपनी के नाम से फर्जीवाड़ा चल रहा है, जिस पर पुलिस ने कार्रवाई की तो पता चला कि दोनों आरोपियों ने एक अलग से नकली दवाओं की फैक्ट्री चला रखी है। नकली दवाओं के लिए असली जैसा रैपर दिल्ली से प्रिंट करवाते थे।
इन्होंने पाँच से छह फर्में जो है जी एस टी रजिस्टर्ड कराई फार्मा के नाम पर, जो देहरादून के सहजधारा रोड पर एस एस मेडिकोस के नाम से भी है, और यहाँ पर भी अपने माल को ये जगह विभिन्न स्थानों में देश में सप्लाई कर रहे थे। अभी जो सर्च के दौरान उसमें उनतीस लाख कैप्सूल बरामद हुए, जिनकी कीमत करीब चालीस कर, चार करोड़ के करीब है। इनके द्वारा इसी साल एक करोड़ का प्लॉट और जगह जगह विभिन्न स्थानों पर जो है इन्वेस्टमेंट करके करीब करीब चार से पाँच करोड़ की संपत्ति इसी साल खरीदी।
आरोपियों ने नकली दवाओं से करोड़ों रुपए की प्रॉपर्टी भी खरीदी है और अब पुलिस ने इन आरोपियों के दूसरे साथियों की तलाश शुरू कर दी है। न्यूज़ अठारह के लिए देहरादून से सत्येंद्र बर्तवाल की रिपोर्ट।
रामनगर में कॉर्बेट नेशनल पार्क के बिजरानी और गार्जिया जोन को खोल दिया गया है। साढ़े तीन महीने के बाद दोनों जोनों को पर्यटकों के लिए खोल दिया गया है। यहाँ के बिजरानी जोन में कॉर्बेट के डायरेक्टर ने हरी झंडी दिखाकर पर्यटकों को जोन में प्रवेश कराया। इस दौरान पर्यटकों में भी गजब का उत्साह देखने को मिला। आपको बताते हैं, बरसात के दिनों में बिजरानी और गार्जिया जोन को हर साल बंद कर दिया जाता है।
हम लोग ठंड को लेके तो अभी बिल्कुल चिंता ही नहीं कर रहे हैं। हम लोग फर्स्ट वंस हैं जो रीओपनिंग के बाद एंटर हो रहे हैं, तो हम लोग इस चीज़ को लेके बहुत खुश हैं, बहुत एक्साइटेड हैं। एंड let's hope कि हम, क्योंकि इतने दिनों बाद ये खुल रहा है, तो हमें टाइगर आज दिख ही जाए।
Uh, tigers, <laughs> the focus is tigers and we kind of thought of okay, पहला हो तो अच्छी बात है। That's why we planned <laughs> well ahead.
Corbett tiger reserve के दो प्रमुख जोन आज खुल गए हैं, बिजरानी और गर्जिया, और दोनों जोन की बुकिंग फुल चल रही है इस समय। जो टूरिस्ट इस बार गर्जिया और बिजरानी जोन का भ्रमण करेंगे उन्हें उनके लिए सारी तैयारियां पूरी हैं।
उत्तरकाशी में नवरात्र के पावन पर्व पर गंगोत्री धाम कपाट बंद होने का शुभ मुहूर्त निकाला गया। पुरोहितों ने पूरे विधि विधान के साथ शुभ मुहूर्त निकाला और चौदह नवंबर को अन्नकूट के पावन पर्व पर कार्तिक शुक्ल पक्ष में अभिजीत मुहूर्त पर ग्यारह बजकर पैंतालीस मिनट पर गंगोत्री धाम के कपाट छह महीने के लिए बंद कर दिए जाएंगे। ठीक बारह बजे शीतकालीन प्रवास के लिए मां गंगा की उत्सव डोली रवाना होगी। गंगोत्री धाम के कपाट बंद होने का शुभ मुहूर्त निकलते ही कपाट बंद होने की तैयारी भी शुरू हो गई है। इस बार गंगोत्री धाम यात्रा में रिकॉर्ड यात्रियों ने दर्शन किए हैं। अब तक आठ लाख बयालीस हजार एक सौ उनतालीस यात्री दर्शन कर चुके हैं।
केदारनाथ धाम में बर्फबारी हुई है तो वहीं बर्फबारी होने से धाम में कड़ाके की ठंड पड़ रही है। मौसम का मिजाज बदलते ही केदारनाथ धाम में बारिश के बाद बर्फबारी हुई है। धाम में बर्फबारी से भले ही ठंड बढ़ गई हो, लेकिन यहाँ श्रद्धालुओं का उत्साह चरम पर है। बर्फबारी का श्रद्धालुओं ने लुत्फ उठाया।
पिथौरागढ़ में मौसम का मिजाज अचानक से बदल गया। यहाँ पर व्यास घाटी के ऊंचाई वाले इलाकों में जमकर बर्फबारी हुई है। गुंजी, कोटी और नाबी जैसे बॉर्डर गांव बर्फ की सफेद चादर में लिपट गए हैं। इतना ही नहीं, जोलिंगकांग में भी जमकर बर्फबारी हुई। ऊंचे इलाकों में बर्फबारी होने के साथ ही निचले क्षेत्रों में भी बर्फबारी हुई है, बारिश हुई है, माफ कीजिएगा, जिस कारण तापमान बहुत तेजी से गिरा और इस सीजन की ये पहली बर्फबारी है।
आगे भी खबरें जारी है, हर छोटे से ब्रेक के लिए।
जल्द लौटते हैं कुछ और खबरों के साथ।